Hello friends and welcome to civil services dream. दोस्तों ये है हमारा टेस्ट नंबर फिफ्थ और जिसमें कि POLITY के क्वेश्चन हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं और बाकी सारे जो टेस्ट हैं उनको आप देख सकते हो, PLAYLIST दी गई है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर अगर नहीं देखे हैं तो। तो चलिए शुरू करते हैं। और पहला क्वेश्चन है कि यदि भारत के प्रधानमंत्री संसद के उच्च सदन के सदस्य हैं तो इस संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सत्य हैं। तो आपको इस संदर्भ में बताना है कि अगर भारत के प्रधानमंत्री उच्च सदन के सदस्य हैं तो तीन कथन दिए गए हैं और आपको बताना कौन से सही हैं। तो पहला कथन है कि वे अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष में वोट नहीं दे सकेंगे। दूसरा है उन्हें प्रधानमंत्री की शपथ ग्रहण करने के बाद छः माह के भीतर निम्न सदन का सदस्य बनना पड़ेगा। तीसरा है वे केवल उच्च सदन में ही बोल सकते हैं और मतदान कर सकते हैं। तो कौन-कौन से सही हैं, बहुत देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। अगर प्रधानमंत्री उच्च सदन का सदस्य है तो जो अविश्वास प्रस्ताव की प्रक्रिया होती है, आप जानते हैं अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा में लाया जाता है, ठीक है। तो अविश्वास प्रस्ताव जब भी लाया जाएगा तो वो अपने पक्ष में वोट नहीं दे सकेंगे, ठीक है। तो पहला करेक्ट है यहाँ पर। दूसरा स्टेटमेंट है कि उन्हें प्रधानमंत्री की शपथ ग्रहण करने के बाद छः माह के अंदर निम्न सदन का सदस्य बनना पड़ेगा। ये रॉन्ग स्टेटमेंट है क्योंकि उच्च सदन का भी सदस्य हो सकता है, ठीक है। अगर किसी भी सदन का सदस्य नहीं है और प्रधानमंत्री नियुक्त कर दिया गया राष्ट्रपति के द्वारा तो उसको छः माह के भीतर किसी भी सदन की सदस्यता लेनी पड़ती है, चाहे लोकसभा या राज्यसभा का। और आप जानते हैं जैसे कि डॉक्टर मनमोहन सिंह जी जो थे वो राज्यसभा के सदस्य थे, तो यहाँ पे दूसरा भी रॉन्ग हो गया। तीसरा स्टेटमेंट है कि वे केवल उच्च सदन में ही बोल सकते हैं और मतदान कर सकते हैं, ये भी रॉन्ग स्टेटमेंट है। किसी भी सदन में बोल सकते हैं लेकिन जब मतदान किया जाएगा तो सिर्फ उसी सदन में मतदान कर सकते हैं जिस सदन के वो सदस्य हैं। तो यहाँ पर केवल पहला सही है, ठीक है, ये जो है वो करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं और आपको बताना है कौन से सही हैं। पहला है, भारत में राज्य के महाधिवक्ता यानी एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा संबंधित राज्य के उपराज्यपाल की अनुशंसा पर की जाती है। दूसरा है, भारतीय संविधान के तहत नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कैग को लोक निधि का अभिभावक कहा जाता है। देखिए जो पहला स्टेटमेंट है ये इनकरेक्ट है क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, राष्ट्रपति के द्वारा नहीं, किसी भी राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति की जाती है राज्यपाल के द्वारा, ठीक है।
तो यहाँ पे पहला रॉन्ग हो गया स्टेटमेंट। दूसरा है भारतीय संविधान के तहत नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, जो कैग, उसको क्या कहा जाता है? Controller and auditor general of India, उसको भार लोक निधि का अभिभावक कहा जाता है। तो ये जो है दूसरा करेक्ट है यहाँ पे। और जो कैग की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है आर्टिकल 148 में, और ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होती है। तो यहाँ पर केवल दूसरा सही है, B is the correct answer. आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है लोकसभा अध्यक्ष के पद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं और आपको बताना है सही कौन सा है। तो लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष को लोकसभा के सदस्यों द्वारा अपने बीच में से ही किसी सदस्य में से चुना जाता है। दूसरा है, यदि वह त्याग पत्र देना चाहे तो अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष को संबोधित करना होगा। ठीक है, तो कौन-कौन से सही है इसमें? पहला बिल्कुल करेक्ट है, लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा के सदस्यों के बीच में से ही चुना जाता है, तो पहला करेक्ट है। दूसरा स्टेटमेंट है कि अगर वो त्यागपत्र देना चाहता है तो किसे देगा? उपाध्यक्ष को देगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोनों ही सही हैं, सॉरी यहाँ पे सी करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, क्योंकि दोनों सही हैं। और लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है आर्टिकल 93 में, और त्यागपत्र से संबंधित जो प्रावधान है वो आर्टिकल 94 में किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं और सही बताने हैं आपको। तो पहला है धन विधेयक, बहुत इंपॉर्टेंट है, धन विधेयक केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है। ठीक है, तो ये तो करेक्ट है, आपको पता होगा। दूसरा है अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन के संबंध में लोकसभा को अनन्य शक्ति प्राप्त है। बहुत ध्यान से देखिए, देखिए ऐसे क्वेश्चन जो हैं बहुत सारी बातें आपको पता होती हैं, लेकिन एग्जाम में जब आप बैठते हैं तो एग्ज़ाम सिर्फ आपकी हिस्ट्री, POLITY, इकोनॉमी ये सब नहीं पूछने, ये भी साथ साथ देखा जाता है कि एकाग्रता कितनी है आपके अंदर। देखिए यहाँ पे दिया गया दूसरा स्टेटमेंट कि अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन के संबंध में लोकसभा को अनन्य शक्ति प्राप्त है, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, क्योंकि ये शक्ति जो है राज्यसभा के बारे में है। अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन में राज्यसभा को अनन्य शक्ति प्राप्त है, ना कि लोकसभा को। तो दूसरा स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया, तो चौथे का जो है करेक्ट है ए। ओके, और जो धन विधेयक है, देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप देख लेना। धन विधेयक की प्रस्तुतिकरण और उसकी विशेष प्रक्रिया का प्रावधान किसमें किया गया है? आर्टिकल 109, अनुच्छेद 109 में। और धन विधेयक की परिभाषा का प्रावधान किया, परिभाषा जो दी गई है वो अनुच्छेद 110 में दी गई है, इसको आप नोट कर सकते हो। ओके, और जो यहाँ पे लिखा है कि अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन के संबंध में, अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन के संबंध में राज्यसभा को अनन्य शक्ति प्राप्त है, ये प्रावधान किया गया है आर्टिकल 312 में, 312 में।
चलिए, तो इसका करेक्ट आंसर क्या था? केवल एक था। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन दिए गए और बताने हैं कौन से सही है। पहला है, राज्यसभा एक स्थायी सदन है, इसे भंग नहीं किया जा सकता। बिल्कुल सही, सभी को पता होगा ये बात, पता होगी। दूसरा है, प्रत्येक दो वर्ष बाद इसके दो तिहाई सदस्यों का कार्यकाल समाप्त हो जाता है। तीसरा है, इसके सदस्यों की आयु कम से कम तीस वर्ष होनी चाहिए। तो बहुत ध्यान से देखिए, पहला स्टेटमेंट तो करेक्ट है क्योंकि राज्यसभा जो है वो एक स्थायी सदन है, इसे कभी भंग नहीं किया जा सकता। दूसरा है, प्रत्येक दो वर्ष बाद इसके दो तिहाई नहीं बल्कि एक तिहाई, वन थर्ड, एक तिहाई सदस्यों का कार्यकाल समाप्त हो जाता है। तो यहाँ पे गलत दिया गया है। तीसरा स्टेटमेंट है, इसके सदस्यों की आयु कम से कम तीस वर्ष होनी चाहिए, ये बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर पहला और तीसरा करेक्ट है, ठीक है, सी जो है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है भारत के संसद के संबंध में। भारत में संसद बनती है किनको किनको मिलाकर बनती है? बहुत आसान क्वेश्चन है यहाँ पर। लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति। तो भारत के संसद किस किसको मिलकर बनती है? एक तो लो, लोकसभा और राज्यसभा और राष्ट्रपति को मिलाकर बनती है, ठीक है। तो इन तीन को मिलाकर बनती है संसद। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो वो होगा बी, एक, दो और तीन, ठीक है। अच्छा, राष्ट्रपति पूछा जाए कि किस सदन का सदस्य है, तो किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता राष्ट्रपति। लेकिन तो फिर संसद का अभिन्न अंग कैसे कहा जाता है कि राष्ट्रपति जो है संसद का अभिन्न अंग है, जबकि किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है? तो राष्ट्रपति इसलिए संसद का एक अभिन्न अंग है क्योंकि लोकसभा और राज्यसभा के द्वारा पारित किया गया कोई भी विधेयक तब तक कानून का रूप नहीं ले सकता जब तक कि राष्ट्रपति महोदय उस पर हस्ताक्षर नहीं कर देते, ठीक है। तो पूरी प्रक्रिया ही पूरी नहीं होगी कानून बनने की, तो इसलिए राष्ट्रपति संसद का एक अभिन्न अंग है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, संसद के मनोनीत सदस्यों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए। पहला कथन है, राज्यसभा में दो तथा लोकसभा में बारह सदस्य मनोनीत होते हैं। बहुत ध्यान से देखिए। दूसरा है, मनोनीत सदस्य राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदान कर सकते हैं। तो कौन कौन से सही हैं? जो पहला स्टेटमेंट दिया गया है वो रॉन्ग है। क्यों रॉन्ग है? यहाँ पे उल्टा दिया गया है। राज्यसभा में कितने सदस्य कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? बारह सदस्य मनोनीत किए जाते हैं राज्यसभा में, और लोकसभा में लोकसभा में दो आंग्ल भारतीय सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। यहाँ पे उल्टा दिया गया था, इसलिए पहला स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। दूसरा स्टेटमेंट जो है वो भी रॉन्ग है, क्योंकि लिखा हुआ है कि मनोनीत सदस्य राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदान कर सकते हैं। ये भी रॉन्ग है। क्यों रॉन्ग है? क्योंकि मनोनीत सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में मतदान नहीं कर सकते। ठीक है, उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदान कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोनों ही रॉन्ग हैं, इसका मतलब है कि डी जो है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और आपको बताना सत्य कौन से हैं। भारत के संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान अनुच्छेद 108 में किया गया है। दूसरा है संयुक्त अधिवेशन का आयोजन एक ऐसे विधेयक पर करने, एक ऐसे विधेयक पर विचार करने और उसे पारित करने के लिए किया जाता है जिस पर दोनों सदनों में मतभेद हो। तो कौन-कौन से सही हैं? यहाँ पर जो पहला स्टेटमेंट है ये बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि लिखा हुआ है कि संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान जो है वो अनुच्छेद 108 में किया गया है। इसको आप नोट कर सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और दूसरा है संयुक्त अधिवेशन का आयोजन एक ऐसे विधेयक पर विचार करने के लिए और उसे पारित करने के लिए किया जाता है जिस पर दोनों सदनों में मतभेद हो, तो ये भी सही है, इसीलिए संयुक्त बैठक का प्रावधान किया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो गया सी, पहला और दूसरा दोनों सही हैं। और इसकी अध्यक्षता कौन कर सक-, करता है? मतलब संयुक्त जो बैठक का प्रावधान किया जाता है तब उसकी अध्यक्षता कौन करता है? स्पीकर करता है, यानी लोकसभा का अध्यक्ष करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है राज्यपाल की नियुक्ति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो दो कथन दिए गए हैं और कौन-कौन से सही हैं इसमें? उसे भारत से, उसे जन्म से भारत का नागरिक होना चाहिए। दूसरा है उसकी आयु कम से कम तीस वर्ष होनी चाहिए। तो जो पहला स्टेटमेंट दिया गया है उसे जन्म से भारत का नागरिक होना चाहिए, ये इनकरेक्ट है, क्योंकि किसी भी प्रकार से वो भारत का नागरिक हो बस, ठीक है, जन्म से कोई आवश्यक नहीं, आवश्यकता नहीं है, मतलब ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि जन्म से ही भारत का नागरिक हो। दूसरा है उसकी आयु कम से कम तीस वर्ष होनी चाहिए, ये भी इनकरेक्ट है, क्योंकि उसकी आयु कितनी होनी चाहिए? कम से कम पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। तो यहाँ पर दोनों ही इनकरेक्ट हैं, डी जो है वो करेक्ट आंसर है। और राज्यपाल की नियुक्ति का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, स्टेट पीसीएस एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है। अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में राज्यपाल की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन है लास्ट क्वेश्चन और बहुत ही आसान है। निम्नलिखित में से कौन सी एक संवैधानिक संस्था नहीं है, यानी जो गैर संवैधानिक संस्था है वो आपको बताना है। तो लोकसभा का सचिवालय, केंद्र का वित्त आयोग, राज्य का वित्त आयोग या फिर मानवाधिकार आयोग, जिसका करेक्ट आंसर है डी। मानवाधिकार आयोग जो है वो संवैधानिक संस्था नहीं है, एक गैर संवैधानिक संस्था है। तो इसका जो गठन किया गया था वो एक अधिनियम के तहत किया गया था।
ठीक है, ये एक सांविधिक संस्था है, संवैधानिक नहीं है। सांविधिक और संवैधानिक में अंतर क्या होता है, नीचे आपको हम लिंक दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर देख लेना कि अंतर क्या होता है, सांविधिक है, संवैधानिक है, गैर संवैधानिक, उनमें अंतर क्या होता है वो देख सकते हो आप। तो मानवाधिकार आयोग, इसका गठन किया गया था मानवाधिकार आयोग अधिनियम संरक्षण अधिनियम 1993 के द्वारा। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर है डी। तो दोस्तों 10 में से आपके कितने क्वेश्चंस का आंसर आपको पहले से पता था, ये आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। और मिलते हैं बहुत जल्दी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।